आज का ये वीडियो class 11th के जो स्टूडेंट्स हैं उनके जो geography का सब्जेक्ट, आपका geography का जो सब्जेक्ट है उसका पेपर हुआ है। तो आज की इस वीडियो में हम इवनिंग शिफ्ट का, ठीक है, मॉर्निंग शिफ्ट का जो है मिल नहीं पाया है, ठीक है, और हमें अभी तक किसी बच्चे ने सेंड नहीं किया है। साथ ही जो है आ, किसी बच्चे के पास है ही नहीं, ठीक है। मॉर्निंग शिफ्ट में जो है यहाँ पर जहाँ मैं रहता हूँ, जितने भी बच्चे मुझे दिखे उनमें मॉर्निंग शिफ्ट का आज पेपर ही नहीं था geography का, क्योंकि उनके पास होम साइंस है, ठीक है। तो होगा geography का भी होगा, लेकिन मिल नहीं पाया। तो इवनिंग शिफ्ट का हम पेपर देखेंगे, पेपर कैसा आया है, ठीक है। नब्बे मिनट आपके पास होते हैं, पैंतीस नंबर का जो geography का पेपर है ये था। सामान्य निर्देश है। पहले सेक्शन पे आते, सबसे पहले जो है सेक्शन ए खंड का जिसे कह सकते हो आप, तो यहाँ पर जो है आपसे चौबीस प्रश्न है इसमें और बीस प्रश्न, जो बीस प्रश्न है वो करने होते हैं, ठीक है। तो इसमें जो है मैं आंसर की आपको जो है जल्दी प्रोवाइड करवा दूंगा। हम question paper देख लेते हैं कैसा आया क्वेश्चन, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य क्षेत्रफल की जो दृष्टि है उससे सबसे छोटा है, ठीक है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि का मतलब आप सबको पता होगा, बड़ा पूछ रहा है कितना बड़ा है, ठीक है। ये नहीं पूछ रहा है कि कितना पैसा है उसके पास, ठीक है। ये पूछ रहा है ज़मीन कितनी है इनके पास, ठीक है, कितना बड़ा है। तो सिक्किम है, केरल है, गोवा है, अरुणाचल प्रदेश है, ठीक है। तो आप राइट आंसर लगा सकते हो गोवा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। मैं आंसर नहीं बता रहा हूँ, ठीक है, मैं कोई कोई क्वेश्चन के आंसर आपको बता दूं, लेकिन मैं आंसर की जो है जल्दी लाऊंगा, जो आ, मिल जाएगा आपको दस से पंद्रह मिनट में, ठीक है। तो सबसे दूसरा क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित भारत के राज्यों को दक्षिण से उत्तर की ओर आपको क्रमबद्ध लगाना है कि दक्षिण में क्या है, सबसे पहले सबसे नीचे क्या आता है, फिर ऊपर क्या आता है, फिर इसके ऊपर, फिर इसके ऊपर। तो देखोगे तमिलनाडु सबसे नीचे आता है, फिर कर्नाटक आ जाता है, महाराष्ट्र आ जाता है, फिर मध्य प्रदेश आ जाता है, ठीक है। तो ऐसे आप लगा सकते हो। अगला क्वेश्चन देखते हैं, को चूना पत्थर, हेलाइट, सेल वे खड़िया किस प्रकार की सेलों का उदाहरण है, तीसरा क्वेश्चन था। चौथा क्वेश्चन है कि केंद्र सरकार द्वारा जो है अनुमोदित एक एकीकृत संरक्षण मिशन जो परियोजना थी वो कौन सी थी, आपको ये लगाना था, ठीक ठीक है। तो इसमें जो मुझे लग रहा है नमामि गंगे परियोजना, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ आंसर की मैं आपको जल्दी दे दूंगा, ठीक है। जल संभर के क्षेत्र के आधार पर भारतीय अपवाह द्रोणी को बांटा गया है, ठीक है, आपको ये बताना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से किसने प्रादेशिक उपागम को परिवर्तित किया है, ठीक है। किसने जो है उपागम, प्रादेशिक जो उपागम होते हैं उसको परिवर्तित किया है। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी मानव भूगोल की शाखा नहीं है, ठीक है। आठवां क्वेश्चन है जहां आपसे जो है कौन सा कथन जो है अभिसरण सीमा को श्रेष्ठ रूप में वर्णित करता है, ये क्वेश्चन थे। निम्नलिखित में से कौन सी गंगा नदी का सबसे जो बड़ा सहायक नदी, आपको ये बताना सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है। दसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भूगर्भ की जानकारी का प्रत्यक्ष साधन नहीं है। मैंने आपको ये पढ़ाए हुए क्वेश्चन है जो आए हैं, ठीक है। भूगर्भ यानी जमीन के जो नीचे का भाग है उसके नीचे की हम प्रत्यक्ष साधन, एक प्रत्यक्ष होता है, एक एक होता है अप्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष साधन नहीं है पूछा गया, ठीक है।
तो क्या हो जाएगा इसमें, आप सभी को पता होगा, प्रत्यक्ष में ये आ जाएंगे आपके ज्वालामुखी, ठीक है, खनन क्षेत्र आ जाएंगे, भूकंप संबंधी क्रिया आ जाएगी, लेकिन जो धरातलीय चट्टाने हैं एक तरह से रख सकते हो आप जो अप्रत्यक्ष में। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा बाहरी ग्रह नहीं है? ठीक है, पढ़ाया हुआ है। निम्नलिखित में से कौन महासागरीय भूपर्पटी के औसत घनत्व को दर्शाता है? अगला क्वेश्चन है, एक अपवाह द्रोणी को दूसरे से अलग करने वाली सीमा का नाम बताना है आपको, क्या कहते हैं उसे। चौदहवां क्वेश्चन है आपका, अमरकंटक पर्वत श्रृंखला से निकलने वाली नदियां निम्न में से कौन सी अपवाह प्रतिरूप बनाती है? पंद्रहवां क्वेश्चन है, हल्के व भारी घनत्व वाले पदार्थों के पृथक होने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? और ऐसे ही आपका सोलहवां क्वेश्चन है, सागरीय अस्थल अधस्थल विस्तार से संबंधित है, ठीक है। सत्रहवां क्वेश्चन है, कौन सी केरल की सबसे बड़ी नदी है, आपको ये बताना था। अठारहवां क्वेश्चन है कि भांगड़ा जो नांगल परियोजना है कौन सी नदी पर स्थित है ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं उन्नीसवां, निम्नलिखित में से कौन भारत व श्रीलंका से अलग करता है? तो भारत को श्रीलंका से अलग करने वाला बंगाल की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी, दक्षिण महासागर या हिंद महासागर। तो हिंद महासागर राइट आंसर लगा सकते हो आप। क्वेश्चन नंबर बीस है, निम्नलिखित में से कौन सा शिलीभवन की प्रक्रिया से संबंधित है? ठीक है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है आपका, एस तरंगों की प्रमुख विशेषता क्या है? ठीक है, तीन तीन प्रकार की जो है तरंगे होती है, एस तरंगे और भी होती है, तो आपने जरूर पढ़ा होगा। बाईसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारतीय मानक समय ग्रीनविच माध्य समय कितने घंटे आगे है? अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने स्थिर अवस्था संकल्पना को प्रस्तावित किया था? ठीक है, तो ये अब ये भी आपने पढ़ा होगा चैप्टर वन में ही आपका। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता जो है प्रायद्वीपीय नदियों से संबंधित नहीं है? फिर सेक्शन बी में आते हैं तो यहाँ आपसे जो है मैप वाले क्वेश्चन जो है दिए हुए, क्षेत्रफल की दृष्टि से एशिया महाद्वीप के सबसे बड़े देश का चयन करना है। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछा गया, ना कि जनसंख्या पूछा गया। तो एशिया महाद्वीप का जो सबसे बड़ा देश है क्षेत्रफल की दृष्टि से वो कौन है? ठीक है, आपके सामने ये दे रखा है तो आपको बताना है। और अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व तप्त स्थल है? ठीक है, तो आपके सामने ऑप्शन दे रखे थे। निम्नलिखित में से छोटा महासागर कौन सा है? सबसे छोटा महासागर कौन सा है? आर्कटिक महासागर, प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, दक्षिण महासागर। तो ये आपके सामने ऑप्शन है। फिर ऊपर अट्ठाईस की तरफ आते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, कौन सी जो विवर्तनिक प्लेट का निर्धारण उत्तरी अमेरिकी प्लेट व कैरिबियन द्वीप करते हैं? तो कौन सी विवर्तनिक प्लेट का जो निर्धारण है उत्तरी अमेरिकी व अमेरिकी प्लेट व कैरिबियन द्वीप करते हैं? तो प्लेटों के नाम बताने थे आपको। निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है? आपको पता ही होगा, सबसे बड़ा महाद्वीप एशिया है जहाँ पे हम रहते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीस से अड़तालीस कोई भी पंद्रह प्रश्नों के उत्तर देने आपको। फिर ये आपके कथन ये वाले क्वेश्चन आ गए कि मानव समाज जो है, ये वाले क्वेश्चन जो है मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ। आदि मानव समाज अपने निकटतम पर्यावरण पर सीधे तौर पर निर्भर करता था, अब ऐसा नहीं है। तकनीकों के क्रमशः विकास के साथ मानव अपने ऊपर भौतिक पर्यावरण के द्वारा कैसे हुए बंधन को ढीला करने में सक्षम हो गया है।
ठीक है, इसमें आपको बताना है। तो ये आप कह सकते हो जो दोनों कथन है आ, सही है, ठीक है, ये दोनों कथन सही लग रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से आपको मिलान करना है इसमें, तो आप मिलान कर दिए होंगे। साथ ही मैं आंसर की आपको जल्दी जो प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। एक बार क्वेश्चन हम देख लेते हैं, क्वेश्चन किस तरह के आए थे। अभी तक तो मुझे इजी क्वेश्चन लगे हैं जो आप नॉर्मली चैप्टर में देखे होंगे। दाब, आयतन एवं तापमान में परिवर्तन की प्रक्रिया के फलस्वरूप इन सेलों का निर्माण होता है। कौन सी सेलों का निर्माण होता है ऐसे होने से, ठीक है। फिर अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है गंगा नदी तंत्र के संदर्भ में सत्य नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं थर्टी फोर पे, निम्नलिखित में से कौन नदी प्रदूषण के लिए उत्तरदायी नहीं है। तो जो भी हमारे नदी में प्रदूषण होता है उसके लिए उत्तरदायी कौन सा नहीं है, आपके सामने ऑप्शन है ये, ठीक है। और उत्तर नहीं है पूछा है, उत्तरदायी नहीं है, तो ये तो उत्तरदायी है ही, ये भी उत्तरदायी है, ये भी उत्तरदायी है, ठीक है। लेकिन ये अजीब सा लग रहा है, तो ये हो सकता है बी राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन सी सेल आग्नेय सेलों से संबंधित, सेल से संबंधित है, ठीक है। फिर आगे आपका आता है, आ, इसमें कोड की सहायता से चयन कीजिए, आपको मिलान करना था इसमें, ठीक है। आगे चलते क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन पे, निम्नलिखित में से भारत का उत्तरी भाग कौन से कटिबंध में स्थित है, ठीक है। तो भारत का उत्तरी भाग पूछा गया है, ठीक है। तो भारत का जो उत्तरी भाग है वो कौन से कटिबंध में स्थित है, तो आपने कटिबंध पढ़ा होगा तो आपको बहुत ईजी लगेगा वो। निम्नलिखित में से कौन सी अवधि जो है भूवैज्ञानिक काल माप क्रम से क्रम में सबसे लंबी है, ठीक है। तो ये भी आपने पढ़ा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये आपका मिलान करने वाला है। और ये वाला जो आप देख रहे हो, निम्नलिखित में से कौन सी अवधि जो है भूवैज्ञानिक काल माप क्रम में सबसे लंबी है, तो ये आपको करवाया भी गया था। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी की तरफ। निम्नलिखित विशेषताओं पर विचार करें और इनमें संबंधित स्थापित करने के पश्चात उपयुक्त शीर्षक का जो है चयन करना है आपको, ठीक है। अगले आगे चलते हैं फोर्टी वन, तो यहाँ पे भी आप कह सकते हो कि वही अभिकथन और कारण वाला क्वेश्चन है, जिसमें महासागरीय कटकों के समीप की चट्टानों में साम्य चुंबकत्व ध्रुवण पाई जाती है। गहरी खाइयों में भूकंप के उद्गम कम गहराई पर है, जबकि मध्य सागरीय कटकों में क्षेत्र में भूकंप उद्गम केंद्र पर गहराई पर विद्यमान है, ठीक है। इसका आपको राइट आंसर देना था। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू भी उसी तरह से कि प्रायद्वीप की अन्य नदियों की अपेक्षा कम उतार चढ़ाव के साथ जो है कावेरी नदी लगभग सारा साल बहती है, ठीक है। और दूसरा कह रखा है इसके ऊपरी जल ग्रहण क्षेत्र में दक्षिण पश्चिम मानसून से और निम्न क्षेत्रों में उत्तर पूर्वी मानसून से वर्षा होती है। आगे चलते क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, तो इसमें आपको मिलान करना था, आप कर दिए होंगे, नहीं किए तो मैं आंसर आपको जल्दी जो है बहुत जल्द प्रोवाइड करवा दूंगा। भारत में कर्क रेखा अनेक राज्यों से होकर गुजरती है, सही उत्तर का चयन चयन करना आपको। तो भारत में जो है कर्क रेखा अनेक राज्यों से होकर गुजरती है, सबको पता है। सही उत्तर का चयन करना है, उत्तर प्रदेश, त्रिपुरा, उड़ीसा, तेलंगाना, ठीक है। तो आपने देखा ही होगा कर्क रेखा जो है हमारे भारत को दो बराबर भागों में बांटती है, साथ ही ये जो है आठ राज्यों से होकर गुजरती है, जिसमें यूपी का नाम नहीं आता है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसमें आपको जो है मिलान करना है। आगे चलते हैं, इसमें भी आपको मिलान करना है। मिलान वाले क्वेश्चन बहुत आए हुए हैं इसमें। आगे देखते हैं, निम्नलिखित कथनों पर विचार व मूल्यांकन करें तथा दिए गए विकल्पों में सही चयन करना आपको, तो ये आप देख लीजिए। बाकी यहाँ पे भी आपसे जो है कुछ आ, सही युग में बनाइए तथा जो उचित विकल्प है उसका चयन करना है, ठीक है। तो केंद्र शासित प्रदेश और राजधानी एक तरह से आपसे पूछा गया है, आप इजीली कर लिए होंगे। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेक्शन सी पे आते हैं। अब यहाँ पे आपको क्या है, स्रोत आधारित प्रश्न देखने को मिलेंगे, जहाँ पे आपको इसे पढ़ के जो है एक तरह से उत्तर देना होता है। तो ये तो आपके लिए बहुत ईजी हुआ होगा, हिंट मिल ही जाता है, लगभग आंसर भी आप कह सकते हो मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पे फिर स्रोत आधारित प्रश्न है और यहाँ पे आपको इसके आंसर देने होते हैं। यहाँ आपके जो है लास्ट जो है आपका चल रहा है, ठीक है। अब लास्ट आता है आरेख आधारित प्रश्न सत्तावन से साठ तक, जिसमें आपको जो है ये कुछ डायग्राम बनाए हुए दिए हैं और इसमें आपसे जो है पूछे गए दिए गए आरेख का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए, ठीक है। तो एक और आपका ये आपने देखा होगा आपकी चैप्टर में, ये जो है हमारी जो भूपर्पटी यानी ज़मीन है, नीचे की ज़मीन, उसको तीन भागों में बांटता है। सबसे ऊपर का भाग, फिर बीच का भाग, ये वाला भाग आ गया, एक ये वाला भाग आ गया, एक सबसे नीचे वाला भाग आ गया। इसको क्या कहते हैं, इसको क्या कहते हैं, ये क्या कहते हैं, आपको पता होना चाहिए। भू भूपर्पटी, मेंटल और क्रोड, ठीक है। सबसे ऊपर भूपर्पटी होता है, फिर मेंटल होता है, फिर क्रोड होता है। और इसी के रिगार्डिंग जो है आपसे क्वेश्चन पूछे गया है। आगे चलते हैं, ये आपका सिक्सटी क्वेश्चन और फिफ्टी सेवन दे रखा है दृष्टिबाधित छात्रों के लिए, और यह है आपका फिफ्टी एट क्वेश्चन, इसी से रिलेटेड पूछे गए, आपने कर लिया होगा ये तो। ये आपके लिए डायग्राम तो आपको मैंने बताया ही था। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। जल्दी मैं आपको जो है सॉल्यूशन दे दूंगा। साथ ही जो पेपर है, आप कह सकते हो कि दस परसेंट ऐसे क्वेश्चन थे जो आप बहुत मुश्किल से कर पाते, लेकिन आप कह सकते हो पेपर जो है इजी आया था, ठीक है, इतना कठिन नहीं आया था। आप सिर्फ जो है उसमें थोड़ा जो है मिलान वाले में थोड़ा कंफ्यूज हो सकते हो, बाकी पेपर इजी आया था, ठीक है। तो ये था आज का वीडियो। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। मैं जल्दी आपको आंसर की जो है इसका प्रोवाइड करवा दूंगा और मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।